नमस्कार साथियों, टेस्ट वाला की यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। MPPSC प्रारंभिक परीक्षा के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की श्रृंखला में आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आईपीवी सिक्स प्रोटोकॉल आईपी पते को परिभाषित करता है। ऑप्शन देखते हैं, ए बत्तीस bit, B sixty four bit, C एक सौ अट्ठाईस बिट और डी दो सौ छप्पन बिट। तो इसका सही आंसर है सी एक सौ अट्ठाईस बिट। आईपीवी सिक्स एड्रेस में बत्तीस बिट की बजाय एक सौ अट्ठाईस बिट्स होते हैं और इसमें से एक स्कोप फील्ड शामिल होता है जो एड्रेस के लिए उपयुक्त एप्लीकेशन के प्रकार की पहचान करता है। इसको अगर हम सिंपल भाषा में समझें तो कंप्यूटर में जो आईपी एड्रेस होता है, तो आपने देखा होगा कि जो आईपी एड्रेस होता है कई बार तो न्यूमेरिकल नंबर में होता है, लेकिन यदि हम आईपीवी सिक्स प्रोटोकॉल की बात करें तो हमें उसमें अल्फा न्यूमेरिक नंबर्स दिखते हैं। तो जो अल्फा न्यूमेरिक नंबर होते हैं आईपीवी सिक्स में वो एक सौ अट्ठाईस बिट के होते हैं। अब व्याख्या देखते हैं, आईपीवी सिक्स प्रसारण एड्रेस का समर्थन नहीं करता है बल्कि प्रसारण के लिए मल्टीकास्ट एड्रेस का उपयोग करता है। इसके अतिरिक्त आईपीवी सिक्स एक नए प्रकार के एड्रेस को परिभाषित करता है जिसे एनिकास्ट कहा जाता है। तो आप ये भी याद कर लीजिएगा कि आईपीवी सिक्स क्या करता है, एक नए प्रकार के एड्रेस को परिभाषित करता है जिसे क्या कहा जाता है, जिसे एनिकास्ट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यह वरीयताओं को एकत्रित करके उपयोगकर्ता के हितों के बारे में स्वचालित पूर्वानुमान बनाने की एक विधि है। A social networking, B social लक्ष्यीकरण, सी सहयोगात्मक प्रकाशन और डी सहयोगात्मक फिल्टरिंग। तो इसका सही आंसर है डी सहयोगात्मक फिल्टरिंग। अब इसमें एक्चुअली में क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन यह था कि जैसे कोई भी एक सोशल नेटवर्किंग का यूज कर रहा है उपयोगकर्ता, ठीक है, फिर जब वह यूज करता है तो कई सारी लिंक्स होती हैं उन पर क्लिक किया जाता है। जब उन पर वह क्लिक करता है तो उसकी पसंद और नापसंद के बारे में जानकारी एकत्रित कर ली जाती है। जानकारी एकत्रित जो की जाती है उसी के आधार पर आपको नेक्स्ट कंटेंट या फिर जो भी अन्य लिंक्स होती हैं उसी के जैसे सेम लिंक्स दिखाई जाती हैं। तो क्या होता है, एक स्वचालित पूर्वानुमान बनाया जाता है। इसी स्वचालित पूर्वानुमान को बनाने के लिए सहयोगात्मक फिल्टरिंग की आवश्यकता होती है। इसे ही हम क्या कहते हैं, सहयोगात्मक फिल्टरिंग। इसको हम एग्जाम्पल के रूप में अगर समझें कि यदि मान लीजिए आप कोई एक रील्स देख रहे हैं तो आप जिस प्रकार की रील्स ज़्यादा देखेंगे, आपको जो सिस्टम होगा, जो भी प्लेटफॉर्म आप यूज कर रहे होंगे, वो आपको ज़्यादातर वैसी ही रील्स सजेस्ट करेगा। ठीक, जैसे या फिर आप यूट्यूब पर शॉर्ट्स देख रहे हैं तो जिन जिन लिंकों के माध्यम से आप शॉर्ट्स पे पहुंच रहे हैं तो उनका कंटेंट एक इकट्ठा होता जाता है और आपको सजेशन के रूप में उसी प्रकार की शॉर्ट्स सजेस्ट होती रहती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर न्यूनतम रही है? Option A Arunachal Pradesh, B Nagaland, C Madhya Pradesh और डी पंजाब। तो इसका सही आंसर है बी नागालैंड। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्यों में नागालैंड की जो जनसंख्या वृद्धि दर है वह कितनी रही है, वह माइनस में पॉइंट फाइव एट परसेंट रही है, जबकि सर्वाधिक वृद्धि दर वाला राज्य मेघालय रहा है जिसकी दशकीय वृद्धि कितनी रही है, 27.95%।
केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला केंद्र शासित प्रदेश क्रमशः दादर नागर हवेली तथा लक्षद्वीप 6.30 है। और संपूर्ण भारत की बात करें तो संपूर्ण भारत में दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर 17.7 है। तो जनगणना से सर्वाधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप जनगणना को बार बार पढ़िएगा, रिवाइज जरूर कीजिएगा। और मेरा ऐसा मानना है कि यदि जिस दिन एग्जाम होता है उस दिन सुबह आप यदि जनगणना पढ़ के जाएंगे तो क्वेश्चन के गलत होने की संभावना कम हो जाएगी। आपको एमपी और इंडिया दोनों की जनगणना पढ़ना है और सुबह पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। एग्जाम वाले दिन यदि सुबह रिवाइज करके जाएंगे तो ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उर्वरक उद्योग के लिए कौन सा कच्चा माल नहीं है? A naphtha, B gypsum, C sulphur और डी कास्टिक सोडा। तो इसका सही आंसर है डी कास्टिक सोडा। अब यहाँ पर उन्होंने उर्वरक उद्योग की बात की थी। उर्वरक उद्योग में आप सभी को कंटेंट ज़्यादातर पता ही होगा कि कौन-कौन से केमिकल्स यूज किए जाते हैं, ठीक। तो कास्टिक सोडा उर्वरक में तो यूज नहीं होता है, इसलिए इसका सही आंसर था कास्टिक सोडा। अब व्याख्या को एक बार देख लेते हैं। कास्टिक सोडा का उपयोग उर्वरक उद्योग के कच्चे माल के रूप में नहीं किया जाता है। रासायनिक उर्वरक के निर्माण में कच्चे माल के तौर पर नेफ्था, कोकोवन गैस, विद्युत अपघटनी हाइड्रोजन, फॉस्फेट, गंधक, जिप्सम, सल्फर आदि का इस्तेमाल किया जाता है। उर्वरक उद्योग निवेश और उत्पादों के मूल्य की दृष्टि से लौह इस्पात के बाद देश का दूसरा प्रमुख उद्योग है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अब यहाँ पर कुछ पर्वत शिखर दिए हुए हैं और महाद्वीपों के नाम दिए हुए हैं, तो हमको वो वाला ऑप्शन चूज करना है जहां पर पर्वत शिखर उस महाद्वीप में नहीं पाया जाता है। तो हम यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं, किलिमंजारो अफ्रीका सही है, माउंट मैकिनले उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है सही है, एल्ब्रुस एशिया में पाया जाता है यह गलत है, और एकांकागुआ दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है यह सही है। तो जो एल्ब्रुस पर्वत है वह एशिया में नहीं पाया जाता है, बल्कि यह यूरोप महाद्वीप में पाया जाता है। अब व्याख्या देखते हैं, एल्ब्रुस पर्वत शिखर यूरोपीय महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी है जो काकेसस पर्वत श्रेणी में स्थित है। काकेसस पर्वत काला सागर एवं कैस्पियन सागर के मध्य में स्थित है। यह एक नवीन वलित पर्वत है। एशिया का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट है जो हिमालय का भाग है। तो आप जब ज्योग्राफी को पढ़ेंगे, वर्ल्ड ज्योग्राफी में हर बार MPPSC के द्वारा क्वेश्चन आते हैं और वह ज़्यादातर पर्वतों से और ज्वालामुखी से होते हैं। ठीक इस प्रकार के क्वेश्चन आप खुद भी बना के देखकर उनको सॉल्व कीजिएगा कि यदि कोई पर्वत शिखर आता है तो लिंक कर लीजिए कि वह किस देश में है और किस महाद्वीप में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में फिर से एक जोड़ी के रूप में उन्होंने पूछा है और यहाँ पे दो सूचियां दी हुई हैं। पहली सूची में आर्थिक क्रिया या कृषि प्रदेश के बारे में बताया है और दूसरी सूची में देश का नाम दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम आर्थिक क्रियाओं को देखते हैं।
वाणिज्यिक दुग्ध उत्पादन, वाणिज्यिक अन्न उत्पादन, वाणिज्यिक बागानी कृषि और वाणिज्यिक फल उत्पादन। और देश देखते हैं अर्जेंटीना, फ्रांस, डेनमार्क और मलेशिया। अब यहाँ पे हम दुग्ध उत्पादन को देखेंगे तो सही आंसर है इसका डेनमार्क। तो पहले क्या हो जाएगा हमारा थ्री, उसके बाद वाणिज्यिक अन्न उत्पादन, तो वाणिज्यिक अन्न उत्पादन कहाँ पर होता है? वह होता है अर्जेंटीना में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा वन। वाणिज्यिक बागानी कृषि कहाँ पर होती है? तो वाणिज्यिक बागानी कृषि आपकी होती है मलेशिया में, तो फोर। और वाणिज्यिक फल उत्पादन होता है आपका फ्रांस में, तो हो जाएगा टू। तो सही आंसर इसका होना चाहिए थ्री वन फोर टू। ऑप्शन में ये पहला ही ऑप्शन दिया हुआ है थ्री वन फोर टू, यही इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में निम्नलिखित में से किन राज्यों में पवन ऊर्जा के विकास की संभावनाएं अधिक हैं? ए उत्तर प्रदेश एवं पंजाब, बी बिहार एवं झारखंड, सी तमिलनाडु एवं गुजरात और डी राजस्थान एवं उड़ीसा। तो इसका सही आंसर है सी तमिलनाडु एवं गुजरात। व्याख्या देखते हैं, भारत के तमिलनाडु एवं गुजरात राज्य में पवन ऊर्जा के विकास की संभावनाएं अधिक हैं। पवन ऊर्जा एक प्रकार की गतिज ऊर्जा है जिसके वेग से टरबाइन को चलाकर विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। भारत में पवन ऊर्जा की बहुत बड़ी क्षमता अनुमानित है, विशेषकर तटीय एवं पर्वतीय राज्यों में। तो इस क्वेश्चन को क्रैक यदि करना है आपको तो हमें पता तो हमें पता होता है कि जो पवन ऊर्जा की संभावनाएं सर्वाधिक एक तो तटीय राज्यों में और दूसरा जो दक्षिण के राज्य हैं वहां पर अधिक हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी है उसमें तमिलनाडु दक्षिण में है और गुजरात तटीय राज्य है। तो इसको आप ऐसे देखकर क्रैक कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने अवंती महाजनपद जीतकर मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था। इसका उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? ऑप्शन देखते हैं, ए बुद्ध घोष की समंत, ऑप्शन देखते हैं ए बुद्ध घोष की समंत पासादिका, कौटिल्य का अर्थशास्त्र, पाणिनि की अष्टाध्यायी या पतंजलि का महाभाष्य। तो इसका सही आंसर है बुद्ध घोष की समंत पासादिका। व्याख्या देखते हैं, बुद्ध घोष की समंत पासादिका के अनुसार मौर्य सम्राट बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने अवंती महाजनपद जीतकर मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था। अशोक इस समय उज्जैन का गवर्नर था। पाणिनि की अष्टाध्यायी एक व्याकरण ग्रंथ है जिसमें पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व के समाज का विशिष्ट वर्णन मिलता है। वहीं कौटिल्य के अर्थशास्त्र से मौर्यकालीन शासन के आदर्श और पद्धति का पता चलता है, जबकि पतंजलि के महाभाष्य से शुंग वंश के इतिहास पर ये प्रकाश है, प्रकाश पड़ता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चचनामा के अनुसार छठवीं और सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी क्या थी? Option A Deval, B Arod, C Lodhwa और डी बाड़मेर। तो इसका सही आंसर है बी अरोड। अब देखिए यहाँ पर जो देवल दिया हुआ है, तो जैसे कभी आपके, तो जब भी कभी आप ये स्थानों के नाम इस प्रकार के देखें जो कि प्री में पहले पूछे जा चुके हो, उनको आप मेंस के पर्सपेक्टिव से भी तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि देवल को एक बार ये थ्री मार्कर में पूछ चुके हैं।
व्याख्या देखते हैं। चचनामा के अनुसार छठवीं और सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी अरोड़ थी। इस समय यहाँ राय का वंश का शासन था, जो एक हिंदू वंश था। राय का वंश के बाद चच राजवंश ने सिंधु पर शासन किया। चचनामा 1216 में फारसी भाषा में लिखी गई थी, जिसमें अरबों के आक्रमण के विषय में पर्याप्त जानकारी मिलती है। देवल एक प्रसिद्ध बंदरगाह था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मुगल कालीन ग्रंथ मासिर आलमगीरी किसकी रचना है? A Saqi Mustaid Khan, B Hatim Khan, C Kazim Shirazi और डी खफी खां। तो इसका सही आंसर है ए साकी मुस्तैद खां। व्याख्या देखते हैं। मुगल कालीन ग्रंथ मासिर आलमगीरी साकी मुस्तैद खां की रचना है। यह पुस्तक औरंगज़ेब के काल में फारसी भाषा में लिखी गई थी। डॉक्टर यदुनाथ सरकार ने इस पुस्तक को मुगल साम्राज्य का गजेटियर कहा है। खफी खां ने औरंगज़ेब के समय गुप्त रूप में मुंतखब उल तवारीख की रचना की थी, क्योंकि औरंगज़ेब इतिहास लेखन के विरुद्ध था। इस पुस्तक में औरंगज़ेब के शासनकाल का आलोचनात्मक वर्णन मिलता है। अब यहाँ पर कुछ इतिहासकारों के नाम आप देखते हैं, जैसे कि यहाँ पर है डॉक्टर यदुनाथ सरकार, और भी आपको कई नाम मिलते हैं, तो उनको आप एक कॉपी में नोट डाउन करते जाइएगा, क्योंकि जब आप मेंस देंगे, देखिए प्री तो आपको देना ही है और क्वालिफाई भी करना है, लेकिन असली लड़ाई कहाँ पर होती है? मेंस में। और मेंस में नंबर कब मिलते हैं? मेंस में नंबर मिलते हैं जब आप ये छोटी छोटी बातों पर ध्यान देते हैं। तो जब आप कोई भी इतिहास में आंसर लिखते हैं और उसको आप तथ्य से या किसी प्रमाण से या किसी इतिहासकार की बात से पुष्ट करते हैं, ठीक, तो उसमें प्रामाणिकता झलकती है। तो जब भी आप कोई इतिहासकारों के नाम देखें तो उनको नोट डाउन करते जाइएगा, और फिर जब आप आंसर लिखेंगे तो उस आंसर में आपको उन्हें लिखना है कि डॉक्टर यदुनाथ सरकार के अनुसार, ठीक। तो जब आप रेफरेंस देंगे तो रिचनेस आएगी आंसर में, और रिचनेस आएगी तो आपको नंबर ज़्यादा मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्यकालीन भारतीय इतिहास में पनही या उपानय का उल्लेख किस संदर्भ में मिलता है? ए वस्त्र, बी आभूषण, सी आवास और डी जूता। तो इसका सही आंसर है डी जूता। व्याख्या देखते हैं। मध्यकालीन भारतीय इतिहास में पनही तथा उपानय का उल्लेख जूता के संदर्भ में मिलता है। मध्यकाल में तुर्की जूते अधिक प्रचलित थे, जो सामने से नोकदार तथा ऊपर से खुले होते थे। इनको पहनने और उतारने में अधिक सुविधा रहती थी। अमीर वर्ग के लोग अपने जूते रंगीन मखमल या जरी के बनवाते थे। मध्यम वर्गीय परिवार लाल चमड़े के जूते पहनते थे, जिन पर फूलों की आकृति बनी रहती थी। तो इस क्वेश्चन को जो बुंदेलखंड का होगा उसने जरूरी सही सॉल्व किया होगा, क्योंकि जूतों को वहां पर पनाह कहा जाता है। ठीक, तो कई बार चित्र के अकॉर्डिंग भी क्वेश्चन ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाते हैं। आम की नीलम एवं अल्फांसो के मध्य क्रॉस से किस संकर किस्म के फल का विकास होता है? Option A Amrapali, B Dasheri, C Ratna और डी बादामी। तो इसका सही आंसर है सी रत्ना। इस आम की संकर किस्म को वर्ष 1981 में जारी किया गया था। आम्रपाली आम दशहरी तथा नीलम के संकरण से विकसित किया गया है। और आम के उत्पादन में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है, जबकि राज्यों की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की जननी सुरक्षा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? ए, माता एवं शिशुओं की मृत्यु दर को कम करना। बी, आमजन को सुरक्षित शारीरिक संबंधों के लिए बढ़ावा देना। सी, विधवा महिला को पेंशन उपलब्ध करवाना। और डी, गरीब लोगों को आश्रय उपलब्ध करवाना। तो इसका सही आंसर है ए, माता एवं शिशु की मृत्यु दर को कम करना। इस योजना की शुरुआत राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत 12 अप्रैल 2005 को की थी। कब की गई थी? 12 अप्रैल 2005। कब की गई थी? 12 अप्रैल 2005 को। ठीक, तो यह क्या करता है? इस योजना के द्वारा संस्थागत प्रसव को बढ़ावा देने के लिए प्रयास किए जाते हैं। यह एक केंद्र द्वारा एक शत प्रतिशत प्रायोजित योजना है और प्रसव एवं प्रसव के बाद देखभाल हेतु नकद सहायता प्रदान की जाती है। अगला क्वेश्चन है आपका, 19वीं शताब्दी के मध्य में भारतीय राष्ट्रवाद भ्रूणावस्था में था, यह किसने कहा था? यह कथन इस तथ्य को मानने वाले इतिहासकार हैं। ऑप्शन देखते हैं, A doctor R C Majumdar और doctor S N Sen, B sir James Outram और W Taylor, C T R Holmes और एल ई आर रीज और डी सर जॉन लॉरेंस और सीले। तो इसका सही आंसर है A doctor R C Majumdar और डॉक्टर एस एन सेन। व्याख्या देखते हैं तो डॉक्टर आर सी मजूमदार और डॉक्टर एस एन सेन के अनुसार 19वीं शताब्दी के मध्य में भारतीय राष्ट्रवाद भ्रूणावस्था में था। इन इतिहासकारों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के स्वरूप के संदर्भ में भी अपने मत दिए हैं। एस एन सेन ने जहां इसे स्वतंत्रता संग्राम कहा, वहीं आर सी मजूमदार के अनुसार यह तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम था। अर्थात वह कहते हैं कि यह ना तो प्रथम था, ना ही राष्ट्रीय था और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन में लंदन से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र टाइम्स के संवाददाता कौन थे जिन्होंने लिखा था, उत्तरी भारत में गोरे आदमी की गाड़ी को कोई भी मित्रतापूर्ण दृष्टि से नहीं देखता था? ऑप्शन देखते हैं, A W H Russell, B Robert Peel, C Gladstone और डी पामस्टन। तो इसका सही आंसर है ए डब्ल्यू एच रसल। व्याख्या देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन में लंदन से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र टाइम्स के संवाददाता डब्ल्यू एस रसल थे, जिन्होंने लिखा था कि उत्तरी भारत में गोरे आदमी की गाड़ी को कोई भी मित्रतापूर्ण दृष्टि से नहीं देखता था। इन्होंने पहले आधुनिक युद्ध संवाददाताओं में से एक माना जाता है। इन्होंने क्रीमिया युद्ध, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह, अमेरिकी गृह युद्ध आदि के बारे में विवरण लिखा। रॉबर्ट पील, ग्लैडस्टोन तथा पामस्टन यह ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत की आत्मनिर्भर समाज व्यवस्था का वर्णन करते हुए किसने कहा कि भारत की ग्राम व्यवस्था छोटे छोटे गणतंत्र हैं? Option A Charles Metcalfe, B Burke, C Mill और डी कनिंघम। तो यह कहा था चार्ल्स मेटकाफ ने। चार्ल्स मेटकाफ ने कहा था कि भारत की ग्राम व्यवस्था छोटे छोटे गणतंत्र हैं। चार्ल्स मेटा चार्ल्स मेटकाफ को समाचार पत्रों का मुक्तिदाता भी कहा जाता है। मिल, जो मिल थे वह उपयोगितावादी विचारधारा के समर्थक थे और कनिंघम भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जनक थे। एडमंड बर्क एक लेखक, वक्ता, दार्शनिक एवं राजनेता थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वर्ष 1956 के राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा कितने राज्य और संघीय क्षेत्रों की स्थापना की गई थी? ए चौदह राज्य और छह संघीय क्षेत्र, बी अठारह राज्य और नौ संघीय क्षेत्र, सी बाईस राज्य और आठ संघीय क्षेत्र और डी इक्कीस राज्य और सात संघीय क्षेत्र। उसका सही आंसर है ए चौदह राज्य और छह संघीय क्षेत्र। व्याख्या देखते हैं। राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत चौदह राज्य और छह संघ राज्य क्षेत्र की स्थापना की गई थी। आंध्र प्रदेश के गठन के बाद भारत सरकार ने दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया, जिसके अन्य सदस्य हृदयनाथ कुंजरू और के एम पणिक्कर थे। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट 1955 में प्रस्तुत की, जिसने एक भाषा एक राज्य के सिद्धांत को नकार कर राज्य के गठन का आधार राष्ट्र की एकता, अखंडता और प्रशासनिक कार्यकुशलता आदि को माना। इस आयोग की सिफारिश पर ही जुलाई 1956 में राज्य पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय रियासतों के शासकों के विशेष अधिकारों और प्रीवी पर्सों की समाप्ति कब की गई थी? Option A 1950, option B उन्नीस सौ उनचास, सी उन्नीस सौ बासठ में और डी 1971 में। तो इसका सही आंसर है डी वर्ष 1971 में। ठीक, तो व्याख्या में देखते हैं यह निर्णय कब लिया गया था। यह निर्णय तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नेतृत्व में लिया गया था। प्रीवी पर्स एक प्रकार का भुगतान था जो देशी रियासतों को दिया जाता था, लेकिन भारत सरकार ने नागरिकों के लिए समान अधिकार एवं सरकारी धन का व्यर्थ व्यय का आधार बनाकर कानून बनाया, जिसके तहत इस व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया था। ठीक, तो प्रीवी पर्स कब समाप्त कर दिया गया था? 1971 में। किसके शासनकाल में? जब प्रधानमंत्री कौन थी? इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी।
अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने व्योम मित्र नाम के भारतीय रोबोट को विकसित किया है? ऑप्शन देखते हैं, C DAC Pune, ISRO, T I F R और डी आर डी ओ। तो इसका सही आंसर है बी इसरो। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान अर्थात इसरो ने व्योममित्र नाम के भारतीय रोबोट को विकसित किया है। यह एक अर्धमानवीय महिला रोबोट है जिसे गगनयान अभियान के अंतर्गत शामिल किया गया है। ठीक, और इसी अभियान के तहत इसको अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। व्योममित्र शब्द संस्कृत भाषा के दो शब्दों व्योम और मित्र से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है अंतरिक्ष एवं मित्र। इसे अर्धमानव इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इसके पैर नहीं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गार्डनर के अनुसार चार चरण परिपक्वता मॉडल को क्रम में व्यवस्थित किया जा सकता है। ऑप्शन ए लेन देन, सहभागिता, परिवर्तन और सूचना। ऑप्शन बी सूचना, परिवर्तन, सहभागिता और लेन देन। ऑप्शन सी लेन देन, सूचना, सहभागिता और परिवर्तन। और ऑप्शन डी सूचना, सहभागिता, लेन देन और परिवर्तन। ठीक, तो इसका आंसर रहेगा डी सूचना, सहभागिता, लेन देन और परिवर्तन। ठीक, तो ये क्वेश्चन आपका जो कंप्यूटर एवं जो कम्युनिकेशन वाला टॉपिक है उसमें से आया है। इसके लिए आपको कम्युनिकेशन का टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। तो या तो आप वो कम्युनिकेशन का टॉपिक पढ़ लीजिए टाइम हो तो, आ, वरना आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। कंप्यूटर के काफ़ी सारे क्वेश्चन होते हैं, उसके बजाय कंप्यूटर पढ़कर आप उन पर फोकस कर सकते हैं। ठीक, सौ में से सौ हमें सही नहीं करने होते हैं, सौ में से लगभग अस्सी सही हो जाएंगे तो हमारा काम हो जाएगा। तो ऐसे ही आप, ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें पढ़ें, क्योंकि सारी चीज़ों को पढ़ने में समय आपका बहुत लगेगा और ज़रूरी नहीं है उनमें से आपके क्वेश्चन भी आ जाएं। तो टॉपिक आपको वो पढ़ने हैं जिनमें से क्वेश्चन आते ही आते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक सामाजिक नेटवर्क के रूप में प्रतिनिधित्व किया जा सकता है। ऑप्शन देखते हैं, A graph, B tree, C star और डी रिंग। तो इसका सही आंसर है ए ग्राफ। ग्राफ को एक सामाजिक नेटवर्क के रूप में प्रतिनिधित्व किया जा सकता है। ये विभिन्न तत्वों के बीच सामाजिक संबंधों का वर्णन करता है। इसमें कुंजी नोड्स एंटिटीज का वर्णन करते हैं और जो एज होते हैं वह दो नोड्स को जोड़ता है यदि नोड्स नेटवर्क के संबंध में जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपका कंप्यूटर से आया है, तो उसमें से इस क्वेश्चन को लिया गया है। अब इसमें हम ऐसे देखेंगे कि जैसे यदि ऐसा क्वेश्चन आता है तो उसको यदि आप ट्री के बारे में जानते हैं, स्टार के बारे में जानते हैं और रिंग के बारे में जानते हैं तो क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि सामाजिक नेटवर्क की बात की थी, ठीक, एक सोशल नेटवर्क, तो सोशल नेटवर्क कभी भी जैसे कि रिंग है, रिंग में क्या होता है, एक नोड से ये तो ये कनेक्ट रहेंगे ऐसे आपस में। स्टार है तो स्टार में क्या होगा, ऐसे ये कनेक्ट रहते हैं। ठीक है, और ट्री में क्या होगा, ट्री में इस प्रकार से कनेक्ट होते हैं।
लेकिन सोशल नेटवर्क में चूंकि क्या होता है कि कहीं पर भी किसी का कनेक्शन होता है, ये किससे, तो इसलिए किसके द्वारा किसका यूज होगा इसमें, तो ये सबसे अच्छा जो प्रतिनिधित्व करेगा वह इसका ग्राफ करेगा। ठीक, काफ़ी है एक डीप क्वेश्चन था। तो आप पढ़े तो कुछ इस पर, ये जो थ्री स्टार रिंग के बारे में जब आप पढ़े तो उनको एक डिटेल उनकी पढ़ लीजिएगा, तो आप सॉल्व कर जाएंगे जब ये क्वेश्चन ऐसा अगर आएगा तो।
इसमें अगला क्वेश्चन हमारा है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो एक खेल से क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन देखते हैं, वियना, लुसाने, जेनेवा और मैड्रिड। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय हम सभी को पता है कि लुसाने में स्थित है और इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? पियरे डी कुबर्तिन के द्वारा तेईस जून अठारह सौ चौरानवे में स्थापना की गई थी। और यही समिति जो है वो ओलंपिक खेलों का संचालन करने वाली संस्था है। अगला क्वेश्चन है इसमें, किस भारतीय महिला ने व्यक्तिगत खेल में सर्वप्रथम ओलंपिक में पदक जीता था? तो यह क्वेश्चन भी खेल से पूछा गया है। ऑप्शन देखते हैं, A Karnam Malleswari, B Sania Mirza, C PV Sindhu और डी साइना नेहवाल। तो इसका सही आंसर है ए कर्णम मल्लेश्वरी। तो डिटेल देखते हैं कि किस खेल से संबंधित थी, तो यह भारोत्तोलन से संबंधित थी, ठीक। और इनका अन्य नाम क्या है? The iron lady के नाम से यह जानी जाती हैं, ठीक है। इनकी उपलब्धियां क्या हैं? और इनकी उपलब्धियां हैं उन्नीस सौ चौरानवे में इनको अर्जुन पुरस्कार, निन्यानवे में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार और निन्यानवे में ही पद्मश्री मिला था। तो ये क्वेश्चन और बन सकता है इनसे कि ऐसी कौन सी महिला है या ऐसी कौन सी खिलाड़ी है भारत की जिनको निम्नलिखित उपलब्धियां प्राप्त हुई हैं, ठीक। एक बार ये क्वेश्चन आ भी चुका है, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है जिनको अर्जुन पुरस्कार, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार और पद्मश्री प्राप्त हुआ है, उसमें ऑप्शन में कर्णम मल्लेश्वरी रहेगा। तो ये उपलब्धियां याद रखनी है, किस खेल से संबंधित रही है, यह भारोत्तोलन से संबंधित रही है, ठीक। तो इनकी उपलब्धियों की वजह से इन्हें the iron lady के नाम से भी जाना जाता है। चलिए कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि उड़न परी के नाम से किस भारतीय महिला खिलाड़ी को जाना जाता है, काफी प्रसिद्ध हैं ये। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश शासन द्वारा खेल प्रशिक्षकों को प्रदत्त किया जाने वाला निम्न में से कौन सा सर्वोच्च पुरस्कार है? ऑप्शन देखते हैं, ए द्रोणाचार्य पुरस्कार, बी विक्रम पुरस्कार, सी एकलव्य पुरस्कार और डी विश्वामित्र पुरस्कार। ठीक, तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, ज्यादातर बच्चे इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं। कंफ्यूजन का कैसे होती है? पहला तो क्वेश्चन पढ़ने में तेजी से कंफ्यूजन होती है कि वह मध्य प्रदेश शासन नहीं ध्यान में रखते हैं, भारत याद आ जाता है और गलत ऑप्शन सेलेक्ट हो जाता है। दूसरा, प्रशिक्षकों को पूछा है तो कई बच्चे केवल प्रशिक्षक पढ़ते तो हैं लेकिन दिमाग में खिलाड़ी रहता है, तो वो खिलाड़ी के अकॉर्डिंग ऑप्शन चूज कर लेते हैं। तो एक तो मध्य प्रदेश शासन द्वारा और दिया किसको जा रहा है? खेल प्रशिक्षकों को। तो वो कौन सा पुरस्कार है? वह है हमारा विश्वामित्र पुरस्कार, ठीक। द्रोणाचार्य पुरस्कार नहीं है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसके द्वारा? भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है और मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा विश्वामित्र पुरस्कार। ये कंफ्यूजन, ये भी, ये क्वेश्चन काफी लोगों का उस टाइम पे इसीलिए गलत हुआ था कि वो द्रोणाचार्य को लगा के आ गए थे।
तो डिटेल देखते हैं। यह पुरस्कार ऐसे प्रशिक्षकों को दिया जाता है जिसने विगत पाँच वर्षों में न्यूनतम दो ऐसे खिलाड़ियों को प्रशिक्षित किया हो जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में विक्रम अथवा एकलव्य पुरस्कार, दो स्वर्ण पदक अथवा चार रजत पदक अथवा छह कांस्य पदक अर्जित किए हों। इसमें राशि जो है दो लाख रुपए की राज्य सरकार के द्वारा प्रदान की जाती है। और इस पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में इस पुरस्कार की स्थापना मध्य प्रदेश शासन द्वारा की गई थी। ठीक, तो अब इससे और क्वेश्चन कौन-कौन से बन सकते हैं? तो जितने भी पुरस्कार खेल में मध्य प्रदेश शासन द्वारा दिए जा रहे हैं उनमें एक तो राशि की कितनी राशि दी जाती है, दूसरा उनकी स्थापना कब हुई थी, ठीक, जैसे कि इसमें एकलव्य पुरस्कार है, विक्रम पुरस्कार है, ये आपको तैयार करने हैं। और तीसरा आपका करंट का पॉइंट बनेगा कि वर्तमान में कौन सा पुरस्कार किसे दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा स्थापित मध्य प्रदेश राज्य तीरंदाजी अकेडमी कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन देखते हैं, A Bhopal, B Indore, C Jabalpur और डी झाबुआ। तो इसका सही आंसर है सी जबलपुर में। ठीक, तो जितनी भी अकादमियां हैं खेल से रिलेटेड वह आपको तैयार कर लेनी है सारी। यह राज्य तीरंदाजी है, अन्य अकादमी भी जो भोपाल में अवस्थित है और जैसे कि बैडमिंटन अकादमी जबलपुर में अवस्थित है, तो ये आपको तैयार करना है। थर्टी सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, नियंत्रक महालेखा परीक्षक का कर्तव्य होगा कि वह उन सभी प्राप्तियों की लेखा परीक्षा करे जो भारत की संचित निधि में संदेह है। नंबर दूसरा, नियंत्रक महालेखा परीक्षक को संघ या किसी राज्य के किसी कार्यालय या विभाग में रखे गए भंडारों या स्टॉक के लेखाओं की लेखा परीक्षा करने और उनकी बाबत में रिपोर्ट उनकी बाबत में रिपोर्ट देने का प्राधिकार होगा। सही विकल्प का चुनाव कीजिए। ए एक तथा दो दोनों असत्य हैं, बी एक तथा दो दोनों सत्य हैं, सी एक असत्य है लेकिन दो सत्य हैं और डी एक सत्य है लेकिन दो असत्य हैं। तो इसका आंसर है बी एक तथा दो दोनों सत्य हैं। व्याख्या देखते हैं कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कर्तव्य होगा कि वह जो भी सभी प्राप्तियां हैं उनकी लेखा परीक्षा करे संचित निधि में जो कि संदेह हैं। ठीक, नियंत्रक महालेखा परीक्षक को संघ या राज्य के किसी कार्यालय या विभाग में रखे भंडार या स्टॉक के लेखाओं की लेखा परीक्षा करने और इनसे संबंधित रिपोर्ट देने का प्राधिकार होता है। इस प्रकार दोनों कथन सत्य हैं। इससे रिलेटेड अनुच्छेद देख लेते हैं। आर्टिकल 148 में कैग का उल्लेख किया गया है, एक सौ उनचास में कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है, अनुच्छेद 150 में खातों का विवरण किसको दे, खातों का विवरण किस प्रकार रखेगा, राष्ट्रपति के अनुसार।
और अनुच्छेद एक सौ इक्यावन में रिपोर्ट वह राष्ट्रपति को प्रस्तुत करता है। ठीक, तो ये अनुच्छेद कैग से रिलेटेड सारे अनुच्छेद आपको याद करने हैं। एक बार यह एक सौ उनचास पूछा जा चुका है, अन्य भी पूछने की संभावना रहेगी। कैग बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो कैग टॉपिक भी आपको तैयार कर लेना है। ये इंपॉर्टेंट अनुच्छेद मैंने बता दिए हैं, बाकी इससे यही क्वेश्चन बन सकते हैं। एक तो नियुक्ति कौन करता है, ठीक, और ये आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? Option A Rajiv Kumar, B Amitabh Kant, C Arvind Panagariya और डी राव इंद्रजीत सिंह। तो इसका सही आंसर है सी अरविंद पनगड़िया। ठीक, व्याख्या देखते हैं। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया थे। एक गैर संवैधानिक निकाय है। इसकी संरचना में अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सीईओ, पूर्णकालिक सदस्य, पदेन सदस्य, ये सारे आते हैं। अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री जी अध्यक्ष होते हैं। ठीक, प्रथम अध्यक्ष मोदी जी अभी भी हैं और प्रधानमंत्री द्वारा ही नीति आयोग की नियुक्ति की जाती है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 को। वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है? तो श्री सुमन बेरी जी वर्तमान में उपाध्यक्ष हैं। और सीईओ कौन है? तो B V R Subrahmanyam, B V R Subrahmanyam वर्तमान में सीईओ हैं। तो ये नीति आयोग से रिलेटेड क्वेश्चन यही बन सकते हैं, जैसे करंट का बनेगा वर्तमान उपाध्यक्ष या वर्तमान सीईओ। ठीक, और स्थापना कब हुई थी? तो ये आयोग में जो नीति आयोग दिया हुआ है उससे क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक, बाकी आयोग भी आपको तैयार कर लेने हैं, जो कि उसमें आयोग क्या है, सबसे छोटी यूनिट है और वह जितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उस यूनिट से पूरे के पूरे क्वेश्चन आप बना सकते हैं उनको। तो सबसे पहले आयोग को कंप्लीट करना है और रिवीजन जरूर करिएगा, क्योंकि हम भूल जाते हैं आयोग में, जैसे कि कार्यकाल, एक तो कार्यकाल भूल जाते हैं, ठीक, और सदस्य कितने हैं, तो ये थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाली चीज़ें होती हैं आयोग में। अगला क्वेश्चन, राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के नामों की सिफारिश करने वाली समिति में कौन शामिल नहीं है? ए मुख्यमंत्री, डी विधानसभा अध्यक्ष, सी गृह मंत्रालय और डी राज्यपाल। तो इसका आंसर है सी राज्यपाल, यानी कि राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के नामों की सिफारिश जो समिति करती है उसमें राज्यपाल शामिल नहीं है। और नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के किसी भी निर्णय से व्यथित कोई व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय में अपील कितने दिन के भीतर दायर कर सकता है? ऑप्शन देखते हैं, ए तीस दिन, बी पैंतालीस दिन, सी साठ दिन और डी नब्बे दिन। तो इसका सही आंसर है डी नब्बे दिन, यानी कि एनजीटी ने कोई भी निर्णय दिया, उस निर्णय से यदि कोई व्यक्ति संतुष्ट नहीं है तो वह सुप्रीम कोर्ट जाएगा और सुप्रीम कोर्ट में वह नब्बे दिन के भीतर उसको वाद दायर करना पड़ेगा, अपील दायर करनी पड़ेगी। अब एनजीटी से रिलेटेड क्वेश्चन देख लेते हैं। एक तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 18 अक्टूबर 2010 को स्थापना हुई थी। किस अधिनियम के तहत? हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 के तहत।
ठीक, तो ये अधिनियम का सन पूछ लेता है। हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2009, हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2011, कंफ्यूज करने के लिए तो याद आपको क्या रखना है, 2010 के तहत। ठीक, उद्देश्य क्या है इसका? पर्यावरण संबंधी पर्यावरण संबंधी मुद्दों को तेजी से निपटाना। वर्तमान में अध्यक्ष कौन है इसके? तो अभी हाल ही में जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव को एनजीटी का अध्यक्ष बनाया गया है। ठीक, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, राज्य खाद्य आयोग की स्थापना किस कानून के अंतर्गत होती है? ऑप्शन देखते हैं, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, बी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2019, सी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2020 और डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ए। व्याख्या देखते हैं, राज्य खाद्य आयोग की स्थापना राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत होती है। 2013 अधिनियम 2013 की अधिसूचित धारा 16 के अनुसार प्रत्येक राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा इस अधिनियम के कार्यान्वयन को मॉनिटर करने तथा उसका पुनर्वलोकन करने के प्रयोजन के लिए एक राज्य खाद्य आयोग का गठन कर सकती है। तो ये आपको याद रखनी है किस धारा के तहत स्थापना होती है, तो धारा 16 के तहत। इसमें एक अध्यक्ष, पांच अन्य सदस्य और एक सचिव शामिल होते हैं।
मिजोरम में स्थित फांगपुई राष्ट्रीय उद्यान को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन देखेंगे, काला पर्वत उद्यान, बी नीला पर्वत उद्यान, सी पीला पर्वत उद्यान और डी मिजो हिल्स उद्यान। तो इसका सही आंसर है बी नीला पर्वत उद्यान। व्याख्या देखते हैं, मिजोरम में स्थित फांगपू राष्ट्रीय उद्यान को नीला पर्वत उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुई थी तथा इसका क्षेत्रफल 50 वर्ग किलोमीटर है। फांगपुई को मिजोरम का ब्लू माउंटेन भी कहा जाता है। ये एक फैक्ट और आप याद कर लीजिएगा कि फांगपुई राष्ट्रीय उद्यान को मिजोरम का ब्लू माउंटेन भी कहा जाता है। यह राज्य की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। अभी हाल ही में मिजोरम में विधानसभा चुनाव हुए हैं, तो आप बताइएगा कि मिजोरम में कुल कितनी विधानसभा सीटें हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फरवरी 2021 में प्रधानमंत्री द्वारा किस शताब्दी समारोह की शुरुआत की गई? ये करंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं, ऑप्शन ए जलियांवाला बाग शताब्दी समारोह, असहयोग आंदोलन शताब्दी समारोह, चौरी चौरा शताब्दी समारोह और डी चंपारण शताब्दी समारोह। सही आंसर है सी चौरी चौरा शताब्दी समारोह। 4 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा चौरी चौरा शताब्दी समारोह की शुरुआत की गई। इस दिन देश की आज़ादी की लड़ाई की ऐतिहासिक घटना चौरी चौरा कांड के 100 वर्ष पूरे हुए थे। 14 फरवरी 2022 को ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ तत्कालीन संयुक्त प्रांत अब उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में स्थित चौरी चौरा नामक स्थान पर स्वतंत्रता सेनानियों के एक समूह ने पुलिस स्टेशन में आग लगा दी, जिसमें 22 सिपाही सहित 3 स्वतंत्रता सेनानियों की मृत्यु हो गई थी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर वेतन दिया जाता है। नंबर दूसरा, भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल पद ग्रहण करने की तारीख से छह वर्ष की अवधि या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले आता है तक होगा। नंबर तीन, एक चुनाव आयुक्त किसी भी समय मुख्य चुनाव आयुक्त को संबोधित स्वहस्ताक्षरित लेख द्वारा अपना पद त्याग सकते हैं। ऑप्शन देखते हैं, एक तथा दो, दो तथा तीन, एक तथा तीन और केवल तीन। तो इसका सही आंसर है ए, एक और दो। मतलब कि जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है उसको भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर वेतन दिया जाता है तथा उसकी अवधि छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक होती है। अब जो तीसरा पॉइंट था उसके बारे में देखते हैं कि मुख्य चुनाव आयुक्त तथा अन्य चुनाव आयुक्त राष्ट्रपति को त्यागपत्र देकर पदमुक्त हो सकते हैं, ठीक, ना कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त को। और निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 में हुई थी, यह भी आयोग द्वारा एक बार पूछा जा चुका है। संविधान का भाग 15 अनुच्छेद 324 से 329 निर्वाचन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची किस सूची एवं प्रविष्टि का संबंध राज्य के विधानमंडल के निर्वाचन से है? ऑप्शन ए सूची एक प्रविष्टि बहत्तर, ऑप्शन बी सूची दो प्रविष्टि सत्ताईस, ऑप्शन सी सूची दो प्रविष्टि सैंतीस और ऑप्शन डी सूची तीन प्रविष्टि बत्तीस। तो इसका सही आंसर है सूची दो और प्रविष्टि सैंतीस। तो काफी डीप क्वेश्चन ये पूछ लिया गया था आयोग के द्वारा। तो इसमें आप क्या करिएगा, जो भी अनुसूचियां हैं उन सारी अनुसूचियों को एक बार डिटेल में आप पढ़ लीजिएगा। हालांकि संभावना कम रहेगी कि इतनी डिटेल में क्वेश्चन पूछा जाए, फिर भी अगर एक बार पूछ लिया गया है तो दूसरी बार भी पूछने की संभावना बन सकती है। व्याख्या देखते हैं, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची दो एवं प्रविष्टि सैंतीस का संबंध राज्य के विधानमंडल के निर्वाचन से है। राज्य विधानसभाओं के निर्वाचन का संचालन भारत का निर्वाचन आयोग करता है। सदस्यों के निर्वाचन हेतु प्रत्येक राज्य को प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि प्रत्येक निर्वाचन कि प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र की जनसंख्या का उस राज्य को आवंटित स्थानों की संख्या का अनुपात पूरे राज्य में यथासंभव एक समान हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया गया। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे, ऑप्शन बी एक मार्च उन्नीस सौ चौरानवे, सी एक अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे और डी एक मई उन्नीस सौ चौरानवे। इसका सही आंसर है ए एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे। मध्य प्रदेश के राज्य निर्वाचन आयोग का गठन एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को किया गया। अनुच्छेद 243 के के तहत राज्यपाल राज्य निर्वाचन आयोग का गठन करता है। मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग गठन करने वाला भारत का प्रथम राज्य है। इस आयोग के प्रथम अध्यक्ष श्री एन वी लोहानी थे, जबकि वर्तमान अध्यक्ष बसंत प्रताप सिंह हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग की स्थापना की जा सकती है। ऑप्शन ए, यदि संबंधित राज्य इस संबंध में करार करते हैं। ऑप्शन बी, संसद विधि द्वारा संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग नियुक्त करता है। ऑप्शन सी, ए तथा बी दोनों और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ए तथा बी दोनों। तो इसमें होता क्या है, इसमें सबसे पहले वह दोनों राज्य सहमति प्रस्तुत करते हैं, उसके बाद संसद विधि द्वारा संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग की नियुक्ति करता है। ठीक, व्याख्या में भी यही लिखा हुआ है कि दो या दो से अधिक राज्य चाहें तो उसके लिए संसद विधि द्वारा संयुक्त लोक सेवा आयोग का प्रावधान कर सकते हैं, किंतु इसके लिए प्रत्येक संबंधित राज्य के विधानमंडल द्वारा इस आशय का संकल्प पारित किया जाना चाहिए। और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद फिर संसद गठन कर देती है और जो सदस्यों एवं कर्मचारियों की संख्या होती है तथा सेवा शर्तें वह राष्ट्रपति द्वारा अवधारित की जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस प्रावधान के अंतर्गत मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन किया गया है? ऑप्शन ए, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की धारा 118 दो। ऑप्शन बी, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की धारा 118 तीन। सी, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की धारा 118 ए। और ऑप्शन डी, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की धारा एक सौ चौंसठ चार। तो इसका सही आंसर है राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की धारा 118 तीन। तो इस धारा के अंतर्गत ही मध्य प्रदेश के लोक सेवा आयोग का गठन 27 अक्टूबर 1956 को किया गया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 में केंद्र के साथ राज्यों के लिए भी लोक सेवा आयोग का प्रावधान है। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग में अध्यक्ष सहित पाँच सदस्य, ठीक, तो ये संख्या याद रखिएगा आप, कितने सदस्य हैं, पाँच सदस्य निर्धारित हैं। इसका मुख्यालय इंदौर में है और इसके प्रथम अध्यक्ष डी बी रेगे थे, जबकि वर्तमान अध्यक्ष श्री राजेश लाल मेहरा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय कवि बाल कवि बैरागी का वास्तविक नाम क्या था? A Jugaldas, B Balkishan Das, C Tikam Das और डी नंदराम दास। तो इसका सही आंसर है डी नंदराम दास। व्याख्या देखेंगे, बाल कवि बैरागी का वास्तविक नाम नंदराम दास था। मध्य प्रदेश के मंदसौर के निवासी थे और यह राज्यसभा में सांसद तथा मंत्री भी रहे। हिंदी कवि एवं गीतकार बैरागी की प्रमुख रचनाएँ भावी रक्षक देश के, दीवट पर द्वीप, अपनी गंध नहीं बेचूँगा, सारा देश हमारा, चाँद में धब्बा आदि हैं। 2018 में इनका निधन हो गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सात सागर, नौ नारायण एवं चौरासी महादेव की परिक्रमा मध्य प्रदेश के किस नगर में संपन्न होती है?
तो ऑप्शन है अमरकंटक, बी चित्रकूट, सी ओंकारेश्वर और डी उज्जैन। तो इसका सही आंसर है डी उज्जैन। तो उज्जैन में ही ये सारी परिक्रमाओं का आयोजन होता है। उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है। यहाँ पर दक्षिणमुखी महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग स्थित है। प्रत्येक बारह वर्ष में सिंहस्थ कुंभ का आयोजन होता है। अमरकंटक को 2005 में पवित्र नगर घोषित किया गया। मंदाकिनी नदी के किनारे पर स्थित चित्रकूट में रामघाट, जानकी कुंड, भरत मिलाप मंदिर आदि प्रमुख धार्मिक स्थल हैं और खंडवा ज़िले में नर्मदा नदी के किनारे ओंकारेश्वर बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। तो मध्य प्रदेश में कुल कितने ज्योतिर्लिंग हैं? मध्य प्रदेश में कुल दो ज्योतिर्लिंग हैं, एक तो महाकालेश्वर उज्जैन में और दूसरे ओंकारेश्वर खंडवा में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजा भोज के किस कवि ने जैन धर्म को अपना लिया था? A Granthpal, B Rajpal, C Mahipal और डी धनपाल। तो इसका सही आंसर है डी धनपाल। परमार वंश के प्रतापी शासक राजा भोज के कवि धनपाल ने जैन धर्म को अपना लिया था। राजा भोज एक महान योद्धा के साथ साथ एक महान विद्वान भी थे। इनकी रचनाएं कौन कौन सी थी? तो युक्ति कल्पतरु, सम्रांगण सूत्रधार आदि इनकी प्रमुख रचनाएं थी। भोपाल शहर का नाम राजा भोज के नाम पर ही पड़ा। राज्यसभा में लगभग 500 विद्वान थे। इनकी मतलब जो सभा थी उसमें 500 विद्वान रहते थे और जिनमें धनपाल प्रमुख कवि थे। ठीक, उसने बाणभट्ट की रचना कादम्बरी का प्राकृत भाषा में अनुवाद किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल सांची का प्राचीन नाम यह भी था। A Kakram, B Betarvati, C Besnagar और डी दशपुर। तो इसका सही आंसर है ए काकराम। विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल सांची का प्राचीन नाम काकराम, बेतसगिरी, चैत्यगिरी, काकनाथ, काकरादावोट, श्री पर्वत इत्यादि था। यह मध्य प्रदेश के रायसेन में स्थित है और बौद्ध धर्म का एक प्रमुख तीर्थ स्थल है। मौर्य सम्राट अशोक ने स्तूप विहार एवं एकाश्म स्तंभ बनवाया था। सांची स्तूप की खोज 1818 में जनरल टेलर ने की थी और उन्नीस सौ नवासी में इसको यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, टंट्या भील का वास्तविक नाम क्या था? A Tantia, B Ganpat, C Bijniya और डी टंडरा। तो इसके दो ऑप्शन सही हैं, एक तो ए टांटिया और दूसरा डी टंडरा। टंट्या भील का वास्तविक नाम टांटिया टंडरा है। ये महान भील योद्धा थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों के विरुद्ध इन्होंने खरगोन से नेतृत्व किया था। टंट्या भील झांसी की रानी लक्ष्मीबाई से प्रेरणा लेकर अन्याय का विरोध करते थे। इन्हें इंडियन रॉबिन हुड भी कहा जाता था और अठारह सौ नवासी को अंग्रेज सरकार ने इन्हें फांसी की सजा दी थी।
अगला क्वेश्चन है, जेनेटिक कोड की विशिष्ट विशेषताएं हैं। नंबर एक, यह प्रायः सार्वत्रिक होती हैं। नंबर दो, यह तीन न्यूक्लियोटाइड क्षारकों का बना होता है जो 20 अमीनो अम्लों के संगत होते हैं। यह अनतिव्यापी, गैर अस्पष्ट एवं कॉमा रहित होता है। और चौथा, इनमें एक प्रारंभन एवं एक समापन कोडोन होता है। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है डी, यह सभी सही है। ठीक, तो जेनेटिक कोड की अगर विशेषताएं आपसे थ्री मार्कर में या फाइव मार्कर में भी पूछी जा सकती हैं मेंस में, तो आप इनको एज it is लिख सकते हैं कि यह सार्वत्रिक होता है, तीन न्यूक्लियोटाइड क्षारकों का बना होता है, बीस अमीनो अम्लों के संगत होते हैं जो कि, ठीक, यह अनतिव्यापी, गैर अस्पष्ट और कॉमा रहित होता है। इनमें एक प्रारंभन एवं एक समापन कोडोन होता है। अगला क्वेश्चन है इसमें, राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो उसका सही आंसर है ए, पुणे में। राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान पुणे में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने किस देश के साथ नीली अर्थव्यवस्था पर सतत विकास हेतु साझेदारी के लिए टास्क फोर्स का निर्माण किया है? Option A Switzerland, B Norway, C Sweden और डी फ्रांस। तो इसका सही आंसर है बी नॉर्वे। तो सतत विकास लक्ष्य का चौदहवां जो लक्ष्य है वह महासागरों, सागरों तथा समुद्री संसाधनों के संरक्षण और सतत उपयोग से संबंधित है। नीली अर्थव्यवस्था में वे आर्थिक गतिविधियां शामिल हैं जिसमें समुद्र के संसाधनों का उपयोग इस तरह किया जाता है कि समुद्री पर्यावरण व्यवस्था को कोई नुकसान ना हो। ठीक है, तो आज जो क्वेश्चन हमने अभी किए हैं उनको एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। सोंगपू राष्ट्रीय उद्यान को किस नाम से जाना जाता है? उसको नीला पर्वत उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा पाँच फरवरी 2021 को किस शताब्दी समारोह की शुरुआत की गई थी? तो चौरी चौरा शताब्दी समारोह की शुरुआत की गई थी। और फिर ये भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त के बारे में कुछ फैक्ट थे कि उनको वेतन उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर मिलता है। ठीक है, और अवधि छह वर्ष से पैंसठ वर्ष की आयु तक होती है। और त्यागपत्र वो किसे देंगे? त्यागपत्र देंगे भारत के राष्ट्रपति को। इसके बाद सातवीं अनुसूची की किस सूची में प्रविष्टि का संबंध राज्य के विधानमंडल के निर्वाचन से है? तो वह है प्रविष्टि सैंतीस, सूची दो की प्रविष्टि सैंतीस। नेक्स्ट था, मध्य प्रदेश के राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को। अगला क्वेश्चन संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग के बारे में था, तो दोनों राज्यों की सहमति और फिर संसद द्वारा इसका गठन किया जाता है। ठीक है, अगला मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के गठन के बारे में था, तो राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा एक सौ अठारह तीन के तहत इसका गठन किया गया था। कब किया गया था? सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को। नेक्स्ट, बाल कवि बैरागी का वास्तविक नाम तो नंदराम दास। अगला, सात सागर नौ नारायण चौरासी महादेव की परिक्रमा कहाँ पर होती है? उज्जैन में।
अगला, राजा भोज के किस कवि ने जैन धर्म को अपना लिया था? तो धनपाल ने। नेक्स्ट, सांची स्थल का प्राचीन नाम क्या था? काकराम, काकरा दावोट, ये सारे, ठीक है। और टंटिया भील का वास्तविक नाम एक तो टंडरा और दूसरा टांटिया। इसके बाद क्या था आपका? इसके बाद था जेनेटिक कोड की विशिष्ट विशेषताएं। तो यह सार्वत्रिक होता है, तीन न्यूक्लियोटाइड क्षारकों का बना होता है, बीस अमीनो अम्लों के संगत होते हैं, अनतिव्यापी, गैर अस्पष्ट और कॉमा रहित होता है और इनमें एक प्रारंभन और एक समापन कोडोन होता है। राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान पुणे में स्थित है और नीली अर्थव्यवस्था के लिए टास्क फोर्स का गठन नॉर्वे के साथ किया गया है। भोपाल राज्य के मूल संस्थापक कौन थे? तो इसके ऑप्शन देखते हैं। ए दोस्त मोहम्मद खां, बी नवाब हमीदुल्ला खां, सी नूर मोहम्मद खां या डी यासीन मोहम्मद खां। तो इसका आंसर है ए दोस्त मोहम्मद खां। तो इसकी व्याख्या देखते हैं कि भोपाल राज्य के यह मूल संस्थापक थे। ठीक, अठारहवीं सदी के प्रारंभ दशक में भोपाल राज्य की स्थापना की थी। इन्होंने नवाब की उपाधि धारण की थी। कमलापति की सहायता करने के कारण भोपाल उपहार में मिला था। दोस्त मोहम्मद खां ने आसपास के क्षेत्रों को जीतकर जगदीशपुर को राजधानी बनाया और बाद में इसका नाम बदलकर इस्लामनगर कर दिया। तो अभी हाल ही में भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर रानी कमलापति स्टेशन कर दिया गया है। रानी कमलापति गोंड शासिका थी, ठीक, तो गोंड शासक थे निजाम शाह, उनकी पत्नी कमलापति थी। तो निजाम शाह की हत्या के बाद कमलापति ने शासन किया और अपने क्षेत्र को बचाने के लिए दोस्त मोहम्मद खां से सहायता मांगी थी। हालांकि इसके बाद दोस्त मोहम्मद खां ने भी इनको धोखा दिया और इनके राज्य पर अधिकार करने के लिए आक्रमण किया और बाद में फिर इन्होंने कमलापति ने बाद में आत्महत्या कर अपने प्राण न्यौछावर कर दिए। ठीक, तो ये कमलापति का थोड़ा सा बैकग्राउंड हो गया। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, राजा वीर सिंह देव की राजधानी कहाँ थी? ऑप्शन देखते हैं, ए बांधवगढ़, बी गौरा, सी नरोगी गढ़ी और डी गढ़ामंडला। तो इसका आंसर है बी गौरा। ये आप सही कर लीजिएगा, इसका आंसर है बी गौरा। राजा वीर सिंह देव की राजधानी गौरा थी। यह बघेल वंश के प्रतापी राजा थे। इन्होंने एक वीर सिंहपुर नामक नगर भी बसाया था और खानवा के युद्ध में राणा सांगा का साथ दिया था। तो इनको आपको थ्री मार्कर जो मेंस मेंस जवाब देंगे तो थ्री मार्कर के अकॉर्डिंग भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो राजा वीर सिंह देव को आपको ये तीन चार पॉइंट इसमें मैंने बता दिए हैं, तो ये आप याद कर सकते हैं इसको। अगला क्वेश्चन है, मांडू विजय दक्षिण विजय की कुंजी था, यह किसने कहा था? ए मलिक काफूर ने, बी शीतल देव ने, सी एन मुल्क मुल्तानी ने, डी अमीर खुसरो ने। तो आंसर देखते हैं, इसका सही आंसर है डी अमीर खुसरो ने। व्याख्या देखते हैं कि मांडू विजय दक्षिण विजय की कुंजी था, यह कथन अमीर खुसरो का था। अमीर खुसरो के बारे में देखते हैं, इन्होंने सात सुल्तानों का शासन देखा था, जिसमें अलाउद्दीन खिलजी भी शामिल था। अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सेनापति आइन उल मुल्क को मालवा विजय हेतु भेजा था।
कब भेजा था? तो 1305 में, और 1305 में ही उसने मांडू पर अधिकार कर लिया था। ठीक, तो मांडू से रिलेटेड और भी फैक्ट आ जाते हैं। तो मांडू को सिटी ऑफ जॉय भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भीमबेटका को किसने खोजा था? A H D Sankalia, B Shyam Sundar Nigam, C doctor Vishnudhar Wakankar और डी डॉक्टर राजबली पांडेय। तो इसका सही आंसर है सी डॉक्टर विष्णुधर वाकणकर। भीमबेटका की खोज सत्तावन अट्ठावन में विष्णुधर वाकणकर ने की थी। यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। ठीक, इसमें जो है शैल चित्र के लिए यह विश्व प्रसिद्ध है। इसे यूनेस्को की सूची में भी शामिल किया गया है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि भीमबेटका को यूनेस्को की विश्व विरासत की सूची में किस वर्ष में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाने वाली जनजाति कौन सी है? A Gond, B Korku, C Bhil और डी कोल। इसका सही आंसर है सी भील। मध्य प्रदेश में जो सर्वाधिक जनजाति पाई जाती है वह भील है और दूसरे नंबर पर कौन जनजाति मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित कीजिए। सूची दी हुई है जिसमें घास के मैदानों का उल्लेख है और दूसरी सूची दी हुई है जिस, जिसमें देश और महाद्वीप का नाम है। तो हम देखते हैं पहले A steppes, B prairie, C veld और डी डाउन। तो ये घास के मैदान किस किस देश में पाए जाते हैं? ठीक, तो ये भूगोल से का क्वेश्चन है जिसमें घास के मैदान पूछे हैं। ऐसे ही आपको झील, प्रमुख झीलें तैयार कर लेनी है जो कि विभिन्न देशों और महाद्वीपों में पाए जाते हैं। प्रमुख पर्वत श्रृंखला आपको तैयार कर लेने हैं। यह आपको प्रारंभिक परीक्षा में मिल ही जाएंगे। या तो पर्वत पूछते हैं या झील पूछते हैं या घास के मैदान पूछते हैं। ठीक, तो स्टेपीज देखते हैं हम। स्टेपीज कहाँ पाए जाते हैं? स्टेपीज रूस में पाए जाते हैं, तो तीन। उसके बाद प्रेरीज कहाँ पाए जाते हैं? तो प्रेरीज घास के मैदान अमेरिका में पाए जाते हैं, तो एक। वेल्ड कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिण अफ्रीका में, तो दो। और डाउन्स कहाँ पाए जाते हैं? डाउन्स पाए जाते हैं ऑस्ट्रेलिया में, तो फोर। तीन एक दो चार। तो इसका सही आंसर है सी तीन एक दो चार। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस राज्य में सागौन के वन का क्षेत्र सर्वाधिक है? तो आयोग को सागौन के वनों से बहुत प्रेम है। सागौन के पेड़ों से, सागौन के पेड़ों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ पहले भी पूछ चुके हैं। तो आप वन से रिलेटेड जितने भी फैक्ट हैं, एक तो वन रिपोर्ट उसको तैयार कीजिएगा भारत की और मध्य प्रदेश की, और दूसरा सागौन की और एक साल, सागौन और साल का क्षेत्रफल मध्य प्रदेश में और भारत में कितना है यह तैयार करना है आपको। तो इसका आंसर देखते हैं।
इसका सही आंसर है सागौन के वन सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। व्याख्या देखते हैं, सागौन के वन का क्षेत्रफल सर्वाधिक मध्य प्रदेश में है। इसका बॉटनिकल नाम टेक्टोग्रैंडाई है या उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन है। ये क्वेश्चन भी बन जाता है कि सागौन के वन किस श्रेणी में आते हैं, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती। ठीक, मध्य प्रदेश की जलवायु का क्वेश्चन भी एक बनता है, तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मध्य प्रदेश में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। सागौन के वृक्ष तमिलनाडु, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिम घाट, नीलगिरी की पहाड़ियों के निचले ढालों तथा उड़ीसा में पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश में सर्वोत्तम सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? यहाँ पर राष्ट्रीय उद्यान दिए हुए हैं और फिर जिस राज्य में वह पाए जाते हैं उनका नाम दिया हुआ है। तो ऑप्शन देखते हैं, हांसी राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में, बालपक्रम राष्ट्रीय उद्यान मेघालय में, चंदोली राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में और हेमिस राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में। इसका सही आंसर है सी, क्योंकि चंदोली राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, ना कि गुजरात में पाया जाता है। तो आपको जितने भी राष्ट्रीय उद्यान हैं, ठीक, उन सभी को जिस जिस राज्य में है उनको तैयार कर लेना है कि यह राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है। इस प्रकार से मध्य प्रदेश के सारे अभ्यारण्य किस जिले में है वह तैयार कर लेना है, और टाइगर रिजर्व कहाँ कहाँ है, टाइगर रिजर्व भी आपको तैयार करनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय खनिज पदार्थों का भंडार किसे कहा जाता है? ए छोटा नागपुर का पठार, बी बुंदेलखंड का पठार, सी मालवा का पठार और डी बघेलखंड का पठार। तो इसका सही आंसर है ए छोटा नागपुर का पठार। छोटे नागपुर के पठार में सर्वाधिक खनिज पाए जाते हैं। ठीक, यहाँ पर कोयले की विशाल भंडार पाए जाते हैं। यह पठार तीन पठारों से मिलकर बना है, जिनमें रांची का पठार, हजारीबाग का पठार और कोडरमा का पठार शामिल है। इसको एक अन्य नाम से और जाना जाता है जिसे भारत का रूर कहते हैं। आप बताइएगा कि रूर कहाँ पर है, जो रूर स्थान है वह किस देश में है? कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि रूर कहाँ पर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो कथन और कारण दिए गए हैं, उनमें हमें सही पता करना है। तो अभिकथन पढ़ते हैं, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश भारत के प्रमुख गेहूं उत्पादक राज्य हैं। सही है। तो अपवाहित उर्वर भूमि, शीतकाल में 10 से 15 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान एवं लगभग 75 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा गेहूं के उत्पादन के लिए आवश्यक है। तो दोनों ही ऑप्शन ठीक है, यानी कथन अभिकथन ए भी सही है और उसका कारण भी सही है। तो इसका आंसर होगा ए। ए और आर दोनों सही है तथा आर एक ही सही व्याख्या करता है।
अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री भूरीबाई किस लिए प्रसिद्ध हैं? तो मध्य प्रदेश के प्रमुख व्यक्तित्व में से यह क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन देखते हैं, चित्रकारी, संगीत, नृत्य और लेखन। तो इसका सही आंसर है यह चित्रकारी से संबंधित है। व्याख्या देखते हैं कि पद्मश्री भूरीबाई चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध हैं। 2021 में पद्मश्री देने की घोषणा की गई थी। झाबुआ जिले के पिटौल गांव में इनका जन्म हुआ। इनका संबंध भील समुदाय से है। किसी भी व्यक्तित्व को पढ़ो आप और यदि वो जनजाति व्यक्तित्व है तो उस जनजाति का नाम आपको विशेष रूप से पता होना चाहिए, क्योंकि आयोग ज़्यादातर यही पूछता है कि निम्नलिखित किस जनजाति से संबंधित है। भूरीबाई अपनी चित्रकारी के लिए कागज और कैनवास का इस्तेमाल करने वाली प्रथम भील कलाकार हैं। इन्हें मध्य प्रदेश के सर्वोच्च पुरस्कार शिखर सम्मान, अहिल्याबाई सम्मान आदि से भी सम्मानित किया जा चुका है। अब कुछ अन्य प्रमुख व्यक्तित्व हैं, उनको आपको तैयार करना है, जैसे कि जोधैया बाई, लहरी बाई और बत्तोबाई। बत्तोबाई गुड़िया शिल्पकला के लिए प्रसिद्ध हैं। लहरी बाई इन्होंने बीज बैंक बनाया है और जोधैया बाई भी यह कलाकार हैं जो कि बैगा समुदाय से आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कैलाश सत्यार्थी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ? तो इसका सही आंसर है डी, विदिशा में जन्म हुआ। कैलाश सत्यार्थी के द्वारा बाल श्रम के खिलाफ एक आंदोलन चलाया जाता है जिसका नाम है बचपन बचाओ आंदोलन। ठीक, इन्हें 2014 में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया। किसके साथ दिया गया था? मलाला यूसुफजई के साथ। अगला क्वेश्चन है, 750 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर है बी, रीवा जिले में स्थित है। ठीक, 10 जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था। इसको तैयार किसने किया है? इसको Rewa ultra mega solar limited ने विकसित किया है। यह मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड और केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई solar energy corporation of India का संयुक्त उद्यम की कंपनी है।
जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन दिए हुए हैं A Narmada, B Chambal, C Tapti और डी माही। तो इसका आंसर है चंबल नदी पर जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना निर्मित है। अब आपको बताना है जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना का जो बांध है वह किस राज्य के किस शहर में बना हुआ है तथा उसका निर्माण कब कराया गया था। कमेंट जरूर कीजिएगा इसको। ठीक, तो डिटेल देखते हैं। जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना चंबल नदी पर स्थित है। राणा प्रताप सागर से 32 किलोमीटर दूर है। तीन जल विद्युत संयंत्र हैं तथा निन्यानवे मेगावाट इससे विद्युत उत्पादन किया जा रहा है। मध्य प्रदेश और राजस्थान को समान मात्रा में विद्युत सप्लाई की जाती है। ठीक, तो इसमें जो और क्वेश्चन बन सकते हैं, एक तो राणा प्रताप सागर, ठीक, एक बांध और बना हुआ है गांधी सागर। तो ये तीन बांध जो इस परियोजना है चंबल की, इन पे तीन बांध बने हुए हैं।
जिसमें गांधी सागर बांध मध्य प्रदेश में और राणा प्रताप सागर तथा जवाहर सागर राजस्थान में है। राणा प्रताप सागर चित्तौड़गढ़ में तथा जो जवाहर सागर है वह कोटा में बना हुआ है। ठीक, तो ये याद रखिएगा आप। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज सिर्फ मध्य प्रदेश में पाया जाता है? तो इसका आंसर हम सभी को पता है कि हीरा जो है, केवल हीरा एकमात्र ऐसा खनिज है जो मध्य प्रदेश में पाया जाता है, और मध्य प्रदेश में भी कहाँ पर? पन्ना में। ठीक, जो इसकी खदानें हैं वो है एक तो मझगवां और कटोरिया। ठीक, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश जनजातीय संग्रहालय किस शहर में अवस्थित है? ऑप्शन देखते हैं, A Chhindwara, B Indore, C Bhopal और डी रतलाम। तो इसका आंसर है सी भोपाल। ठीक, तो जो जनजातीय संग्रहालय कहाँ पर है? भोपाल में अवस्थित है। एक संग्रहालय अभी और बनाया गया है, बादल भोई संग्रहालय। तो आप सभी को बताना है कि बादल भोई संग्रहालय मध्य प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है। कमेंट में आंसर जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, आकांक्षा योजना संबंधित है। ऑप्शन देखते हैं, ए अनुसूचित जनजातीय छात्रों को प्रतिस्पर्धात्मक परीक्षाओं हेतु कोचिंग देने से, बी अनुसूचित जनजातीय छात्रों को खेल हेतु कोचिंग देने से, सी अनुसूचित जनजातीय छात्रों में उद्यमिता बढ़ाने हेतु, और डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ए अनुसूचित जनजातीय छात्रों को प्रतिस्पर्धात्मक परीक्षाओं हेतु कोचिंग देने के लिए, यानी कि जो कंपटीशन के लिए कोचिंग्स होती हैं वो इस योजना के तहत दी जाती हैं। इसमें ग्यारहवीं तथा बारहवीं के छात्रों को जोड़ा जाएगा। अगला क्वेश्चन फिर से पन्ना से रिलेटेड पूछ लिया इन्होंने, मध्य प्रदेश का पन्ना जिला किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो खनिज में हीरा खनिज मध्य प्रदेश के पन्ना में पाया जाता है, सबसे महत्वपूर्ण खनिज है और यह बार बार आयोग द्वारा कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। ठीक, तो काफ़ी फेवरेट क्वेश्चन है ये, आप बिल्कुल याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा इसको कि हीरा पन्ना में पाया जाता है। ठीक, और नदी पूछ ले तो नदी ये भागीरथी नदी, इसको याद कर लेना आप कि पन्ना में भागीरथी नदी द्वारा बनाए गए ढेर में रामखेरिया स्थान से हीरा प्राप्त किया जाता है। मझगवां आपको पता है, ठीक, हिनौता आपको पता होगा, एक रामखेरिया स्थान और याद रखना है आपको। फिर अगला क्वेश्चन है, चंबल नहर सिंचाई परियोजना संबंधित है। ठीक, तो एक क्वेश्चन अभी जवाहर सागर का पूछा था, वही भी चंबल से संबंधित। दूसरा क्वेश्चन फिर से चंबल से संबंधित, चंबल नहर सिंचाई परियोजना संबंधित है सिंध बेसिन से, यमुना बेसिन से, गंगा बेसिन से या ताप्ती बेसिन से। ठीक, तो इसमें अब आपको ये याद रखना है कि चंबल नहर किसकी सहायक नदी है, सॉरी चंबल नदी किसकी सहायक नदी है, यमुना की। तो ये किससे रिलेट करेगी, यमुना बेसिन से। ठीक, तो इसका आंसर सही है यमुना बेसिन से। आप अब चंबल से रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं उन सारे क्वेश्चनों को आपको तैयार कर लेना है। जैसे कि चंबल कहाँ से निकलती है, ठीक, कमेंट में बताइएगा कहाँ मिलती है, यमुना में मिलती है। और चंबल की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं, ठीक है, तो देखिए जो तीन परियोजनाओं की बात कर रहे थे हम, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर, ये किस किस ईयर में इन पे बांध बनाए गए थे, तो आप इनको भी याद कर लीजिएगा। तो उसमें गांधी सागर जो योजना है वह उन्नीस सौ उनसठ साठ में, और राणा प्रताप सागर सड़सठ अड़सठ में, और जवाहर सागर योजना उन्नीस सौ बहत्तर में। तो ये सन भी याद रखने हैं आपको। ठीक, तो ऐसे pyq आपको ऐसे पढ़ने हैं, कोई भी pyq पढ़ें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो उसके आसपास के या उससे कितने क्वेश्चन और बन सकते हैं। आयोग ऐसा ही करता है कि पुराने ईयर्स के जो क्वेश्चन होते हैं उनसे रिलेट करके क्वेश्चन पूछता है। ठीक, तो इस pyq श्रृंखला में हमारे द्वारा यही कोशिश की गई है कि कोई भी pyq से कितने क्वेश्चन जो महत्वपूर्ण हैं, अब बनने को तो बहुत सारे बन जाएंगे, लेकिन महत्वपूर्ण जो कि आयोग पूछ सकता है वह कितने बन रहे हैं वो हम आपको बताते जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की प्रमुख फसल है? ए चावल, बी गेहूं, सी मक्का और डी बाजरा। तो हम सभी को पता है मध्य प्रदेश की प्रमुख फसल गेहूं है। ठीक, और गेहूं उत्पादक प्रमुख क्षेत्र कौन सा है हमारा? मालवा। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक फसल व्यापारिक नहीं है? ए गन्ना, बी कपास, सी केला और डी बाजरा। तो इसका आंसर रहेगा डी बाजरा। चूंकि बाजरा एक खाद्यान्न फसल है तो ये व्यापारिक की श्रेणी में नहीं आती है। व्यापारिक फसल उस फसल को कहते हैं जिसका प्रयोग हम व्यापार के लिए करते हैं और पर्सनल यूज में हम उसको नहीं लेते हैं। जैसे कि गन्ना है, कोई भी किसान गन्ना पैदा करेगा तो उसका उद्देश्य उसको बेचकर पैसा प्राप्त करना रहेगा, ना कि उसको पर्सनल यूज में लेना। ठीक, जैसे कि इसके विपरीत गेहूं है या चावल है, तो गेहूं या चावल पैदा किसान करता है तो एक उद्देश्य तो उसका पैसा कमाना भी रहता है तथा दूसरा उद्देश्य उसका रहता है कि खुद के यूज के लिए भी वह उसका उपयोग करता है, खाने के लिए उसका उपयोग करता है। ठीक, तो वो खाद्यान्न फसल की श्रेणी में आती है और केवल जिसका उद्देश्य, अ, पैसा अर्न करना रहता है वह व्यापारिक फसल की श्रेणी में आती है। तो व्याख्या देखते हैं, बाजरा व्यापारिक फसल नहीं है, यह खरीफ की फसल है, मोटे दाने की फसलों में आती है। ठीक, और जो सबसे ज़्यादा बाजरा कहाँ पर होता है वह राजस्थान में होता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित राज्यों एवं उनसे संबंधित मुख्यमंत्रियों का मिलान करें। तो देखिए जो क्वेश्चन पूछा है उसमें यह पूछा है कि कौन-कौन से पीएम हैं या कौन-कौन से सीएम हैं जो भारत के पीएम बने। तो मैंने आपसे, अ, रणनीति जो मैंने बताई थी उसमें मैंने बताया था कि भारत के जितने भी पीएम रह चुके हैं उनसे रिलेटेड फैक्ट और मध्य प्रदेश के जितने भी सीएम रह चुके हैं उनसे रिलेटेड फैक्ट आपको तैयार करने हैं। राष्ट्रपति जो भी रह चुके हैं उनसे रिलेटेड फैक्ट आपको तैयार करना है और मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के जो मुख्य जज रह चुके हैं उनसे रिलेटेड फैक्ट आपको तैयार करने हैं। तो ये वही क्वेश्चन है, इसमें हम देखते हैं ऑप्शन क्या क्या है। ये Narasimha Rao ji, B A P V Narasimha Rao, B Morarji Desai, C H D Deve Gowda, D Charan Singh और ई नरेंद्र मोदी। ठीक, तो हमें ये पांचों की जोड़ी का मिलान करना है। तो हम देखते हैं पीवी नरसिम्हा राव कहाँ के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, नरसिम्हा राव जी रहे हैं अविभाजित आंध्र प्रदेश के, तो हमारा टू। फिर उसके बाद देखते हैं मोरारजी देसाई कहाँ के रहे हैं, मोरारजी देसाई बम्बई के रहे हैं, तो पाँच। फिर देखते हैं एच डी देवगौड़ा, ये कर्नाटक के रहे हैं, तो चार। चरण सिंह जी अविभाजित उत्तर प्रदेश के रहे हैं, एक। और नरेंद्र मोदी जी गुजरात के रहे हैं, तो ये तीन। तो आपका ऑप्शन होगा, आंसर है two five four one three. Option देखिए two five four one three, ये डी आंसर सही। ठीक, तो आप यदि जैसे दो तीन भी आपको बन रहे हों तो उससे आप ये सॉल्व कर लेंगे। जैसे कि चरण सिंह का आपको पता होगा अविभाजित उत्तर प्रदेश, देवगौड़ा जी का पता रहेगा कर्नाटक, मोदी जी का पता ही है सबको गुजरात। ठीक, तो इस प्रकार ये आपका हो जाएगा सॉल्व। तो इस प्रकार ये आपका सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में निम्नलिखित में से किस प्रकार के न्यायाधीश या न्यायाधीशों की नियुक्ति की जा सकती है? एक तदर्थ न्यायाधीश और दूसरा अतिरिक्त न्यायाधीश। अब इसमें जो ऑप्शन दिए हुए हैं वो देखते हैं। ए एक सही है, दो गलत है, बी एक गलत है, दो सही है, सी एक और दो दोनों सही हैं और डी एक और दो दोनों गलत हैं। तो इसका सही आंसर रहेगा ए, एक सही है और दो गलत हैं। तो हम देखते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है, ना कि अतिरिक्त न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। ठीक, तो कमेंट में बताइएगा सर्वोच्च न्यायालय का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है। व्याख्या देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति की जा सकती है, ठीक, अतिरिक्त की नहीं। और नियुक्ति क्यों करते हैं कि कोरम को पूरा करने के लिए तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है। ठीक, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम सीपीएसई भारत सरकार के लोक उद्यम विभाग द्वारा सूचीबद्ध 2020 जनवरी 2020 की स्थिति में महारत्न की श्रेणी में नहीं आता है? तो इन्होंने यह क्वेश्चन पूछा है कि कौन सा इनमें से महारत्न की श्रेणी में नहीं आता है। तो ये क्वेश्चन चूंकि 2020 में पूछा गया था, उस स्थिति में इसका आंसर था आपका डी ऑयल इंडिया लिमिटेड। लेकिन वर्तमान की स्थिति में यह चारों कंपनियां आपकी महारत्न की श्रेणी में आती हैं। ठीक, तो महारत्न और नवरत्न इनसे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपको तैयार कर लेने हैं। क्वेश्चन यहाँ से यही बनता है कि कौन सा महारत्न की श्रेणी में नहीं आता है, कौन सा नवरत्न की श्रेणी में नहीं आता है। और ज़्यादा डीप जाएगा यदि आयोग तो उस कंपनी की स्थापना वर्ष पूछ लेगा, इससे अलग क्वेश्चन नहीं आएगा। स्थापना वर्ष और कौन सी है उसकी कैटेगरी, महारत्न है या नवरत्न है। ठीक, अब वर्तमान में देखते हैं, वर्तमान में यह महारत्न की श्रेणी में शामिल है और वर्तमान में कुल कितनी महारत्न कंपनियां हैं, चौदह महारत्न कंपनियां हो चुकी हैं। ठीक, अब बताइएगा नवरत्न कंपनियां वर्तमान में कितनी हैं, ये आपको बताना है, कमेंट में जरूर बताइएगा नवरत्न कंपनियां वर्तमान में कितनी हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, वित्तीय क्षेत्र के मूल्यांकन समिति की सह अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो इसमें ऑप्शन देखते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर और भारत के वित्त मंत्री, B reserve bank of India के डिप्टी गवर्नर और भारत के वित्त सचिव, C reserve bank of India के गवर्नर और डिप्टी गवर्नर, डी भारत का प्रधानमंत्री और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर। तो इसका सही आंसर है B reserve bank of India के डिप्टी गवर्नर और भारत के वित्त सचिव। व्याख्या देखते हैं, वित्तीय क्षेत्र के मूल्यांकन समिति की सह अध्यक्षता रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डिप्टी गवर्नर और भारत के वित्त सचिव के द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियाँ एनबीएफसी के लिए लोकपाल योजना 2018 को किस दिनांक को भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा प्रभावी रूप से पेश किया गया था? ऑप्शन है ए 26 जनवरी 2018, बी 23 जनवरी 2018, सी 26 फरवरी 2018 और डी 23 फरवरी 2018। तो इसका सही आंसर है डी 23 फरवरी 2018। तो ये जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपका, एक तो ये क्वेश्चन गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों का और दूसरा ये क्वेश्चन वित्तीय क्षेत्र में मूल्यांकन समिति, ये आपकी यूनिट सिक्स से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यूनिट छः में जो ये वाला टॉपिक है इसकी पीडीएफ मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाल दी थी, आप उसको पढ़ लीजिएगा, लगभग वहीं से आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। काफ़ी छोटी पीडीएफ है और वहाँ से ये क्वेश्चन हो जाएंगे। बाकी के इस टॉपिक से और भी क्वेश्चन जो बनेंगे वो करंट अफेयर से बन सकते हैं। तो करंट अफेयर आप तैयार करेंगे ही, हमारे द्वारा भी क्लास शुरू की जाएगी जल्दी करंट अफेयर की, तो उससे ये कंप्लीट हो जाएगा। व्याख्या देखते हैं, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के लिए लोकपाल योजना 23 फरवरी 2018 को आरबीआई द्वारा पेश किया गया था। यह व्यवस्था एनबीएफसी की सेवाओं में कमी से जुड़ी शिकायतों के तेज और शुल्क मुक्त निवारण की सुविधा उपलब्ध कराती है।
इसमें कुल वनों के कितने प्रतिशत भाग पर सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं? तो ऑप्शन है इसमें ए लगभग पंद्रह प्रतिशत, बी बीस प्रतिशत, सी पच्चीस प्रतिशत और डी तीस प्रतिशत। तो इसका आंसर है बी लगभग बीस प्रतिशत। कई बच्चों ने आंसर तीस प्रतिशत भी लगाया था, क्योंकि सेंट्रल की रिपोर्ट तीस प्रतिशत की थी और आयोग ने एमपी की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बीस प्रतिशत माना है। जैसा कि व्याख्या दी हुई है कि मध्य प्रदेश में कुल वनों के उन्नीस दशमलव छत्तीस प्रतिशत भाग पर सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं। सागौन का बॉटनिकल नाम टेक्टोने ग्रैंडाई है। यह वन अधिकांशतः मध्य प्रदेश के दक्षिण क्षेत्र में पाए जाते हैं। इन वनों का विस्तार पचहत्तर से एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर और काली मिट्टी वाले क्षेत्र में मिलता है। ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती प्रकार के वन होते हैं और केंद्र की रिपोर्ट के अनुसार उनतीस दशमलव चौवन प्रतिशत सागौन के वृक्ष मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। यहाँ पर हमारे द्वारा प्रत्येक क्वेश्चन की व्याख्या दी गई है, जिसमें कोशिश की गई है कि जो ऑप्शन है उससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन बन सकते हैं उनकी डिटेल में आपको जानकारी प्रदान कर दी जाए। तो ये जो व्याख्या दी हुई है इसको आप डिटेल से पढ़िएगा और यदि इसमें से कुछ पॉइंट जो आपको नहीं आते हैं तो मैंने आपको बताया भी था पहले, जो रणनीति बताई थी कि आपको डायरी मेंटेन करनी है, उस डायरी में जरूर लिखते चलना है, ठीक। तो इसमें भी जो क्वेश्चन आपको पता नहीं है वो डायरी में जरूर लिख लेना है।
दूसरा क्वेश्चन है, बेतवा नदी निकलती है अरावली की पहाड़ियों से, सतपुड़ा की पहाड़ियों से, विंध्यन पहाड़ियों से और पश्चिमी घाट से। तो हम सभी जानते हैं बेतवा नदी विंध्यन पहाड़ियों से निकलती है। तो व्याख्या देखते हैं। बेतवा नदी का उद्गम भोपाल के दक्षिण पश्चिम में विंध्यन पहाड़ी के उत्तरी ढाल से होता है। यह नदी मालवा बुंदेलखंड पठार की सीमा बनाती हुई हमीरपुर में यमुना नदी में उसके दाहिने तट पर मिल जाती है। ललितपुर उत्तर प्रदेश में इस नदी पर माटा टीला बांध बनाया गया है। इस नदी का कुल अपवाह क्षेत्र छियालीस हजार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर है। इसे बुंदेलखंड की जीवन रेखा कहा जाता है। इसकी मुख्य सहायक नदियां बीना, धसान, जामनी तथा हलाली हैं। तो सहायक नदियां विशेष रूप से याद रखिएगा, कई बार पूछ लेते हैं कि बेतवा की सहायक नदियां कौन नहीं है। ठीक, तीसरा क्वेश्चन हम देखते हैं, मध्य प्रदेश के किस भाग में वार्षिक तापांतर अधिक रहता है? पूर्वी भाग, पश्चिमी भाग, उत्तरी भाग और दक्षिणी भाग। तो जैसा कि हम सभी को पता है आंसर सी रहेगा। मध्य प्रदेश के उत्तरी भाग में वार्षिक तापांतर अधिक रहता है। ग्वालियर चंबल में मध्य प्रदेश का सर्वाधिक तापमान दर्ज किया जाता है, जबकि एक स्थान पर गंज बासौदा सर्वाधिक गर्म क्षेत्र माना जाता है। मार्च के महीने में दैनिक तापांतर सर्वाधिक पाया जाता है। तो आप ये महीना याद रखिएगा, किस महीने में दैनिक तापांतर सर्वाधिक होता है? मार्च के महीने में। चौथा क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु में औसत तापमान बढ़ता है उत्तर से दक्षिण की ओर, बी पूरब से पश्चिम की ओर, सी दक्षिण से उत्तर की ओर और डी पश्चिम से पूरब की ओर। तो इसका आंसर है सी दक्षिण से उत्तर की ओर। यानी कि हम दक्षिण से उत्तर में जब जाएंगे तो जो ग्रीष्म ऋतु का औसत तापमान बढ़ता जाएगा। व्याख्या देखते हैं। मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु में औसत तापमान दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ता है। यहाँ तापमान सूर्य की स्थिति की अपेक्षा समुद्र की निकटता तथा समुद्र तल की ऊंचाई से अधिक प्रभावित होता है। मध्य प्रदेश का औसत तापमान 21 डिग्री सेंटीग्रेड पाया जाता है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक औसत तापमान बड़वानी में 46 पाया जाता है, जबकि न्यूनतम तापमान शिवपुरी में पाया जाता है। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन, अधात्विक खनिज कौन सा है? ए संगमरमर, बी मैंगनीज, सी चांदी और डी सीसा। तो हम सभी जानते हैं कि अधात्विक खनिज संगमरमर है। अगला क्वेश्चन, मनुष्य में कितने जोड़ी कपाल तंत्रिका पाई जाती हैं? तो ऑप्शन देखते हैं, ए आठ जोड़ी, बी बारह जोड़ी, सी पच्चीस जोड़ी या डी इकतीस जोड़ी। तो इसका आंसर है बी बारह जोड़ी तंत्रिकाएं। व्याख्या देखते हैं। मनुष्य में बारह जोड़ी कपाल तंत्रिका पाई जाती हैं। कपाल तंत्रिका वे नसें होती हैं जो सीधे मस्तिष्क से निकलती हैं, जिनमें पारंपरिक रूप से बारह जोड़े होते हैं। कपाल तंत्रिका मस्तिष्क और शरीर के कुछ हिस्सों के बीच मुख्य रूप से सिर और गर्दन के क्षेत्रों से दृष्टि, स्वाद, गंध और श्रवण की विशेष इंद्रियों के बीच जानकारी को रिले करती हैं।
और भी जो भी तंत्रिका पाई जाती हैं, इससे रिलेट करके आप उन तंत्रिकाओं को तैयार कर लीजिएगा। pyq पढ़ते समय यह विशेष ध्यान देना है आपको कि pyq जिस टॉपिक से पूछा जा रहा है, ठीक है, यानी कि पिछले वर्षों में क्वेश्चन जिस टॉपिक से पूछे जा चुके हैं उन टॉपिक को आपको विशेष रूप से याद कर लेना, तैयार कर लेना है, ठीक। उनसे और क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पारिस्थितिक तंत्र से बना है तो आपको पारिस्थितिक तंत्र से और भी क्वेश्चन जो बन रहे हों वो सब तैयार कर लेने हैं। क्वेश्चन देखते हैं, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड होता है हमेशा सीधा, बी शायद सीधा और उल्टा, सी हमेशा उल्टा और डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ए हमेशा सीधा। व्याख्या देखते हैं, किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड सदैव सीधा होता है। जो पिरामिड किसी पारिस्थितिक तंत्र में विभिन्न पोषण तलों के जीवधारियों द्वारा प्रयोग में लाई गई ऊर्जा के संपूर्ण परिमाण का बोध कराता है उसे संचित ऊर्जा का पिरामिड कहते हैं। यह ऊर्जा प्रायः एक इकाई भाग में एक निश्चित समय में देखी जाती है। ऊर्जा का पिरामिड सदैव सीधा बनता है क्योंकि इसमें समय यानी कि टाइम फैक्टर का सदैव ध्यान रखा जाता है जो लगभग निश्चित होता है। ठीक, तो ऊर्जा का पिरामिड कभी भी आया कैसा बनेगा? सदैव सीधा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भोजन में मोनोसोडियम ग्लूटामेट एमएसजी का उपयोग किया जाता है ए रंग बढ़ाने के लिए, बी स्वाद बढ़ाने के लिए, सी सुरक्षित रखने में और डी पायसीकरण में। तो इसका आंसर है बी स्वाद बढ़ाने में। व्याख्या देखते हैं, भोजन में मोनोसोडियम ग्लूटामेट का उपयोग स्वाद बढ़ाने में किया जाता है। कई खाद्य पदार्थों में यह प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, किंतु प्रोसेस्ड फूड में यह स्वाद में वृद्धि हेतु अलग से मिलाया जाता है। यानी कि जो भी हम मार्केट से पैकेज फूड खरीदते हैं उनमें यह एमएसजी मिलाया जाता है। यह सफ़ेद क्रिस्टल पाउडर की तरह होता है और चीनी नमक से बहुत मिलता जुलता होता है। इसके सेवन से नर्व सिस्टम पर बुरा असर पड़ता है। शायद कई लोगों ने यह देखा भी होगा, नमक के जैसा एक पाउडर सा होता है, ढाबे पर अक्सर प्रयोग किया जाता है, जिससे कि जो ढाबे की सब्जियां होती हैं उनका स्वाद बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपदा प्रबंधन एक्ट बनाया गया था, तो सबको पता है कब बनाया गया था, वर्ष 2005 में। व्याख्या देखते हैं, आपदा प्रबंधन एक्ट 2005 में बनाया गया था। इस अधिनियम को जनवरी 2006 में लागू किया गया था। यह एक राष्ट्रीय कानून है जिसका इस्तेमाल केंद्र सरकार करती है ताकि आपदा से निपटने के लिए एक देशव्यापी योजना बनाई जा सके। आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 ने भारत में राष्ट्रीय, राज्य और जिला स्तरों पर आपदा प्रबंधन के लिए कानूनी और संस्थागत ढांचा प्रदान किया है। इस अधिनियम का उद्देश्य आपदा प्रबंधन में समग्र रणनीति तैयार करना और क्षमता निर्माण करना है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सी बीमारी कोरोना वायरस से संबंधित है? ऑप्शन देखते हैं, MERS, B SARS, C COVID nineteen, D ये सभी। ठीक, तो कोरोना वायरस किससे संबंधित था या कौन सी बीमारी कोरोना वायरस से संबंधित थी? कोविड भी था, मर्स भी थी और सार्स भी, ये सारी। ठीक, तो आंसर क्या रहेगा? डी। व्याख्या देखते हैं, सभी बीमारी कोरोना वायरस से संबंधित है। ये सार्स यानी कि severe acute respiratory syndrome, full form याद रखिएगा आप लोग। कोरोना वायरस के संक्रमण, कोरोना वायरस के कारण होने वाली श्वास की एक संक्रामक बीमारी है। मर्स यानी कि मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम भी कोरोना वायरस से होने वाली श्वास संबंधी एक संक्रामक बीमारी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक प्रकार की माध्यमिक मेमोरी कौन सी नहीं है? नंबर एक solid state drive, number B hard disk, C random access memory और डी यूएसबी पेन ड्राइव। तो माध्यमिक मेमोरी कौन सी मेमोरी होती है? ऐसी मेमोरी जिनमें हम कुछ स्टोर कर सके स्थायी रूप से। ठीक, तो यहाँ पे आंसर रहेगा सी रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक, इसमें अस्थायी रूप से स्टोर होता है। तो व्याख्या देखते हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी माध्यमिक मेमोरी नहीं है। रैम में सीपीयू द्वारा वर्तमान में किए जा रहे कार्यों का डेटा और निर्देश स्टोर रहते हैं। यह सीपीयू का भाग होती है, इसलिए डेटा डायरेक्ट एक्सेस किया जा सकता है। यह कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी होती है, शेष तीनों कंप्यूटर की माध्यमिक मेमोरी होती हैं। ठीक, यानी कि रैम हम जो भी काम कर रहे होते हैं वह उस टाइम पर तो रैम में स्टोर हो जाता है, उसके बाद यदि हम शट डाउन कर देते हैं कंप्यूटर को तो रैम क्लीन हो जाती है। ठीक, लेकिन जो सेकेंडरी मेमोरी होती है जैसे कि hard disk, USB pen drive, इनमें डेटा स्टोर रहता है हमेशा। अगला क्वेश्चन, एक्सएमएल का पूरा नाम है। ऑप्शन देखते हैं, example markup language, B extensible markup language, C X markup language और डी एक्स्ट्रा मॉडर्न लिंक। तो इसका आंसर है बी एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। व्याख्या देखते हैं, एक्सएमएल का पूरा नाम एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज है। इसका उपयोग डेटा का वर्णन करने के लिए किया जाता है। यह H T M L hyper text markup language की तरह कार्य करता है। एक्सएमएल को W three C world wide web consortium ने विकसित किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, माइक्रोवेव में विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं जिनकी सीमा की आवृत्ति है। यानी क्वेश्चन पूछा गया है कि माइक्रोवेव में जो तरंगें उठती हैं उनमें जो तरंगों की आवृत्ति क्या होती है। ठीक, तो जो आप ये ध्यान रखिएगा, जो भी इक्विपमेंट हम यूज कर रहे हैं यदि उनमें कोई विशेष बात है तो उसको आप लिंक करके क्वेश्चन तैयार कर लिया करें। ठीक, जैसे ये माइक्रोवेव हम यूज करते हैं तो उन्होंने माइक्रोवेव का क्वेश्चन पूछ लिया, तो इसमें ऑप्शन देखते हैं, 300 किलो हर्ट्ज से 3 मेगा हर्ट्ज, 3 किलो हर्ट्ज से 300 मेगा हर्ट्ज, सी 1 गीगा हर्ट्ज से 300 गीगा हर्ट्ज और डी 300 किलो हर्ट्ज से 400 टेराहर्ट्ज। इसका आंसर देखते हैं, तो इसका आंसर है सी 1 गीगा हर्ट्ज से 300 गीगा हर्ट्ज, यानी कि माइक्रोवेव में जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं उनकी सीमा, उनकी जो फ्रिक्वेंसी होती है उसकी सीमा कितनी होती है, 1 गीगा हर्ट्ज से 300 गीगा हर्ट्ज।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्लोफिश एक प्रकार का है। तो ब्लोफिश के बारे में पूछा है कि ब्लोफिश क्या है, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक क्वेश्चन है। ऑप्शन देखते हैं, ए सममित इंक्रिप्शन एल्गोरिदम यानी कि symmetric encryption algorithm, B hashing algorithm, C digital हस्ताक्षर एल्गोरिदम और डी असममित इंक्रिप्शन एल्गोरिदम यानी कि असिमेट्रिक एन्क्रिप्शन एल्गोरिदम। तो इसका आंसर है ए सममित एन्क्रिप्शन एल्गोरिदम। व्याख्या देखते हैं, ब्लोफिश एक प्रकार का सममित एन्क्रिप्शन एल्गोरिदम है जिसे डैश या I D E A, I D E A, ठीक, idea, I D E A algorithm के रूप में भी प्रतिस्थापित किया जा सकता है। ब्लोफिश को उन्नीस सौ तिरानवे में ब्रूस थ्रेयर द्वारा डिजाइन किया गया था। इसमें 32 बिट इंस्ट्रक्शन प्रोसेसर को ध्यान में रखकर बनाया गया है। यह डैश की तुलना में काफी तेज है, ठीक। तो यह एक प्रकार की एल्गोरिदम है जो कि कैसी है, सिमेट्रिक है ब्लोफिश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रोबोटिक्स के संदर्भ में प्यूमा क्या है। तो प्यूमा का फुल फॉर्म पूछा है, तो इसमें हम देखते हैं option programmable used machine to assemble to, B programmable utility machine for assembly, C programmable universal machine for assembly और D programmed utility machine to assembly. तो इसका आंसर है C programmable universal machine for assembly. व्याख्या देखते हैं, रोबोटिक्स के संदर्भ में PUMA programmable universal machine for assembly है। रोबोटिक्स रोबोट की अभिकल्पना है, निर्माण रोबोटिक्स रोबोट की अभिकल्पना, निर्माण और अभिप्रयोग के विज्ञान और तकनीकों को कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जन 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है। तो जनगणना का क्वेश्चन पूछ लिया गया है, हर बार पूछा जाता है, तो आपको बहुत ही ध्यान से जनगणना को याद करना है, मध्य प्रदेश और भारत दोनों की, ठीक। तो यहाँ पर मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक भी बताता जाऊंगा जिससे कि आपके pyq के साथ वो टॉपिक आपको मिलते जाएंगे। साथ ही जो महत्वपूर्ण टॉपिक है वो हम लोगों के द्वारा भी आपको कवर करवाए जाएंगे, तो आप उन वीडियो को भी देखते चलना जिससे कि वो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके कवर होते जाएं। ऑप्शन देखते हैं, मंडला, बालाघाट, सीधार, डी इंदौर। तो मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है? बालाघाट में। ऑप्शन बी इसका सही रहेगा। व्याख्या देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक लिंगानुपात वाले पांच जिले बालाघाट दस सौ इक्कीस, अलीराजपुर दस सौ ग्यारह, मंडला एक हज़ार छः, डिंडोरी एक हज़ार दो तथा झाबुआ नौ सौ नब्बे है। इसी प्रकार न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले इस प्रकार हैं, भिंड आठ सौ सैंतीस, भिंड आठ सौ सैंतीस, मुरैना आठ सौ चालीस, ग्वालियर आठ सौ चौंसठ, दतिया आठ सौ तिहत्तर तथा शिवपुरी आठ सौ सतहत्तर। ज्ञातव्य है कि मध्य प्रदेश का सकल लिंगानुपात नौ सौ इकतीस है, जो कि राष्ट्रीय औसत नौ सौ तैंतालीस से बारह अंक नीचे है। दो हज़ार एक की जनगणना में सकल लिंगानुपात नौ सौ उन्नीस था। ठीक, तो ये जनगणना आपको बहुत अच्छे से तैयार करनी है, इससे और भी क्वेश्चन आगे की परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। इसके लिए मैंने एक ट्रिक तैयार की थी, अगर आप लोगों को वो ट्रिक अच्छी लगे तो आप उसको याद कर सकते हैं। जो लिंगानुपात के लिए चार जिले, बाला, आला, माला, डाला। ठीक, बाला से बालाघाट, आला से यानी अलीराजपुर, और माला से मंडला और डाला से डिंडोरी। बाला, आला, माला, डाला। ठीक है, यदि ये पसंद आए तो आप याद कर लीजिएगा।